हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम एक पाठ पढ़ेंगे जिसका नाम है पूंछ का कमाल। बच्चों, पूंछ वाले जंतुओं के लिए पूंछ एक महत्वपूर्ण अंग होता है। इस पाठ में पूंछ वाले जंतुओं द्वारा अपनी पूंछ से होने वाले कर्तव्यों की जानकारी दी गई है। तो चलिए हम भी इस पाठ को पढ़ते हैं और आनंद उठाते हैं। तो चलिए अपने पाठ को शुरू करते हैं।
पिता पुत्र से, पुत्र केशव, आराम से खेलो, कुत्ते की पूंछ नहीं पकड़ते, वह तुम्हें काट लेगा। केशव पूंछ छोड़ते हुए, पिताजी किन किन जानवरों की पूंछ होती है? पिता, गाय, कुत्ता, बंदर, गिलहरी आदि जानवरों की पूंछ होती है। छिपकली, मगरमच्छ और मछली की भी पूंछ होती है। प्रिया, पापा, पूंछ को और क्या कहते हैं? पिता, पूंछ को दुम भी कहते हैं। प्रिया, पापा, पूंछ किस किस काम आती है? पिता, गाय अपनी लंबी पूंछ से मक्खी मच्छर उड़ाती है। जब कुत्ते खुश होते हैं तो वे अपनी पूंछ हिलाते हैं। जब डरे होते हैं तब अपनी पूंछ टांगों में दबा लेते हैं। केशव, मछली की पूंछ उसके किस काम आती है? पिता, मछली की पूंछ उसे तैरने में मदद करती है। प्रिया, पापा, बंदर और लंगूर की पूंछ कितनी लंबी होती है ना? पिता, हाँ बेटी, उनकी लंबी पूंछ उन्हें एक डाल से दूसरी डाल पर जाने में मदद करती है। लंगूर अपनी पूंछ से बंदर की पिटाई भी कर देता है, इसलिए लंगूर से बंदर डरते हैं। केशव, हमारी पूंछ क्यों नहीं होती? पिता, जानते हो, पहले आदमी की भी पूंछ होती थी। धीरे-धीरे वह छोटी होती गई, क्योंकि आदमी उससे काम नहीं लेता था, इसलिए एक दिन वह गायब ही हो गई। केशव, तो आप इसलिए खूब काम करते हैं? पिता, हाँ पुत्र। सब हंसने लगते हैं।
उम्मीद करती हूँ बच्चों आपने इस भी इस पाठ का आनंद उठाया होगा और आप जान गए होंगे पूंछ जानवरों के लिए कितनी लाभदायक होती है। अब इस पाठ का अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।